Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So West Bengal set paper 1 के फाइनल रिवीजन के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की सीरीज आज मैं लेकर आई हूं, जिसमें Logical Reasoning के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। ये क्वेश्चंस एज इट इज भी एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछे गए हैं एंड आगे आने वाले एग्जामिनेशन में भी ज़रूर पूछे जाएंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस सेशन में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा एंड कोई भी डाउट्स रहे हों किसी भी क्वेश्चन में तो आप वो भी मुझसे पूछ सकते हो।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए पेपर वन प्रिपरेशन पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। इसमें आप आसानी से 75 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप एक स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करते हो। एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इसमें हम कंप्लीट पेपर वन के Full Syllabus Video Lectures आपको देते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाने की मैं श्योरिटी देती हूँ। साथ ही Full Syllabus नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। Full Syllabus मॉक टेस्ट में आपको 60 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लैंग्वेजेस में एंड इसमें से as it is questions exam में आते हैं। एंड ये मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली आप लोग एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हो। एंड साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको मिलते हैं previous year questions, most repeated questions and most expected questions. तो हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी ताकि रिवीजन के दौरान भी आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ये सभी क्वेश्चंस रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, दो हजार रुपए। एग्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा। एंड इसके फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए Global Online ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। कोर्स के ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो सिलेबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स भी मिल जाते हैं। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डेफिनेटली छह महीने के अंदर अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में यही कोर्स मदद करेगा। सो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो।
पहला क्वेश्चन है, a deductive argument is invalid if. तो किसी भी डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट को इनवैलिड कब माना जाता है? सबसे पहले डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट में मैंने आपको बताया है कि हम लोग टॉप से बॉटम की ओर मूव करते हैं, यानी कि ऊपर हमारे पास दो स्टेटमेंट्स होती हैं जिसके कॉम्बिनेशन को प्रीमाइसेस बोला जाता है। इन दोनों स्टेटमेंट्स को ट्रू करने के बाद, ट्रू साबित करने के बाद हम क्या करते हैं, हम कंक्लूजन की ओर मूव करते हैं। एंड क्योंकि ये दोनों स्टेटमेंट्स अगर हमने ट्रू साबित कर दी हैं तो डेफिनेटली सी बात है।
कि यहाँ पर कंक्लूजन भी इसका ट्रू ही होगा। तो इस तरह से क्या होता है, एक डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट को वैलिड माना जाता है, राइट right? लेकिन यहाँ पर इनवैलिड की बात की गई है, सो इस अकॉर्डिंग डायरेक्टली आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर टू में बोला गया है कि प्रीमाइसेस ट्रू है लेकिन उसके कंक्लूजन को हमने फॉल्स कर दिया, तो ये क्या हो गया, ये अमान्य हो गया एक आर्ग्यूमेंट। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। इस तरह से आप लोगों ने याद रखना है। देखो कैसे सिंपल से स्टोरी बना करके हम डायरेक्टली आंसर पर पहुंच गए। Next question is, which of the following is not a sense organ according to classical Indian school of logic? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है कि classical Indian school of logic के हिसाब से सेंस ऑर्गन कौन से हैं, उसके न्याय फिलोसफी के अंदर कौन कौन से स्कूल्स आते हैं। तो सेंस ऑर्गन्स की बात करते हैं तो हमारे पास बेसिकली फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, जिसमें कि पहला आता है सेंस ऑफ साइट। साइट यानी कि देखने का जो सेंस है, जिसको कि चक्षु के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर मिसप्रिंट हो चुका है, इसको आप लोग चक्षु जिसको कि नेत्र बोलते हैं, जहां से हम देखते हैं, आंखें, ठीक है। सो पहला है सेंस ऑफ साइट। दूसरा आ जाता है सेंस ऑफ स्मेल, जिससे कि हम सूंघ करके किसी चीज को पता लगा सकते हैं। तीसरा आ जाता है हमारे पास सेंस ऑफ साउंड, इसको श्रोता बोला जाता है, सुनने की पावर जो होती है किसी पर्सन में। नेक्स्ट आ जाता है सेंस ऑफ टच, जिसको कि त्वाक के नाम से जाना जाता है। Next we have sense of taste, जिसको कि रसना बोला जाता है। तो ये फाइव सेंसेस है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्लासिकल इंडियन स्कूल के अंदर। अब यहाँ पर मानस यानी कि मन की बात, तो ये भी इसके अंदर आता है। सो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, इसमें पूछा गया है नॉट इंक्लूडेड, तो करेक्ट आंसर है option number two, that is सविकल्पक। अब स्टूडेंट्स आपको बता देती हूँ कि सविकल्पक क्या होता है। सो सविकल्पक का मतलब होता है प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष आपको पता है परसेप्शन, जो चीज हमारे सामने होती है, कोई चीज हमने अपनी आंखों से देख ली तो उस चीज के लिए हमें किसी सबूत की जरूरत नहीं पड़ती, दैट इज कॉल्ड प्रत्यक्ष, ठीक है। सो प्रत्यक्ष के जो दो टाइप्स होते हैं उसी में से एक टाइप का नाम है सविकल्पक, राइट। एंड मानस की अगर बात करें तो मानस एक संस्कृत टर्म है जिसको कि नॉर्मल हम थॉट बोल सकते हैं। ओके, सो ये दो टर्म्स आप लोगों के लिए आई होप नई थी, जो कि आप लोग अभी समझ चुके हो। दो क्वेश्चंस में कोई डाउट है तो हमें जल्दी से कमेंट कर दीजिए, एंड अगर सेशन पसंद आ रहा है तो भी मुझे कमेंट करके बता दीजिए ताकि इस सीरीज को मैं कंटिन्यू रख सकूं। Next question is a cluster of propositions with a structure that exhibits some inference is called as what? So propositions यानी कि एक संरचना के साथ प्रस्तावों का जो समूह होता है, जो कुछ अनुमान प्रदर्शित करने के लिए बनाया जाता है, उस चीज को बोला जाता है आर्ग्यूमेंट।
करेक्ट, बेसिक सी चीज है, उसको बोला जाता है आर्ग्यूमेंट। तो सबसे पहले आपको प्रोपोजिशन बता देती हूँ कि क्या होता है। प्रोपोजिशन एक डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट होती है। डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? जो कि किसी भी चीज को डिक्लेयर करती है, फाइनल उसका रिजल्ट हमें बताती है। ये एक डिक्लेरेटिव, डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट होती है जो कि या तो ट्रू होगी या तो फॉल्स होगी, या तो वो बिल्कुल सच होगी या तो वो बिल्कुल झूठ होगी। बीच के केस में इस स्टेटमेंट में हमें नहीं कभी भी फंसाया जाता, तो उसमें आता है हमेशा argument. Next question is which of the following is are not accepted in Buddhism? So Buddhism हमने डिटेल में डिस्कस किया है अपने प्रीवियस थियोरी सेशन में। सो बुद्धिज्म में किस चीज को एक्सेप्ट नहीं किया जाता? ऑप्शंस आर अध्याय, अध्यास, प्रत्यक्ष, अपोहा, अर्थपति, अभवा और शब्दा। अभवा का मतलब होता है अभाव, यानी कि किसी चीज की कमी। अभ्यास का मतलब होता है प्रैक्टिस करना, प्रत्यक्ष हमारे सामने की चीज। अपोहा यहाँ पे आप लोगों के लिए में भी हो सकता है नई चीज है। अपोहा का मतलब होता है कोई भी नेगेटिव प्रोसेस, ये एक नेगेटिव प्रोसेस होता है। अर्थपति किसी भी वर्ड का मीनिंग, ठीक है, शब्द का मतलब आपको पता ही है, कोई भी वर्ड जो होता है उसको शब्द बोला जाता है। सो, यहाँ पर बुद्धिज्म में किस किस को इंक्लूड नहीं किया गया? यहाँ पर यार इंक्लूड नहीं किया गया है A, D, E and F, ये वर्ड्स को इंक्लूड नहीं किया गया, सिर्फ प्रत्यक्ष और अपोहा को ही ऐड किया गया है। अपोहा का मतलब exclusion theory, exclusion theory Buddhism के हिसाब से ये इसका मतलब है। It is a negative process of exclusion. किसी भी तरह के एक्सक्लूजन का नेगेटिव प्रोसेस की अगर बात कर रही हैं, दैट मीन्स हम अपोहा की बात कर रहे हैं। एंड अगर प्रत्यक्ष की बात करें, प्रत्यक्ष का मतलब आपको पता है परसेप्शन होता है, जो कि किसी का इंटरनल भी हो सकता है एंड एक्सटर्नल परसेप्शन भी हो सकता है। एंड बुद्धिस्ट फिलोसफी के अंदर इन दोनों चीजों को बहुत ज्यादा अहमियत दी जाती है। Next question is which of the following are accepted in Buddhism. अब देखो स्टूडेंट्स, प्रीवियस क्वेश्चन में था नॉट एक्सेप्टेड इन बुद्धिज्म, ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था और 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन से बुद्धिज्म में एक्सेप्ट होती हैं चीजें। तो कौन कौन सी चीजें इसमें एक्सेप्ट होती हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा हमारे पास? अपोहा एंड प्रत्यक्ष, यानी कि बी एंड ई। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि जो भी मैं चीजें आपको बता रही हूँ इनको आप लोग नोट कर लीजिए, वही क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। इंडियन लॉजिक और जो आपकी Logical Reasoning यूनिट नंबर 6 है, इसमें आप लोग सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी अगर कर लोगे ना तो आप सब चीजें समझ जाओगे कि कैसे क्वेश्चंस को ही घुमा करके हर साल पूछा जाता है।
Correct? Next question is which of the following schools has not accepted Anumana inference as a valid source of knowledge? So Anumana में valid source of knowledge किसको नहीं माना गया? बहुत से स्टूडेंट्स हमें बोलते हैं कि हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर है लेकिन आंसर पता नहीं गलत क्यों हो जाता है। ये जो छोटे छोटे से वर्ड्स हैं जैसे यहाँ पे नॉट एक्सेप्टेड बोला है तो आपने इस पर ध्यान देना है। सो इसके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? करेक्ट आंसर आ जाएगा चार्वाक। ठीक है, सो चार्वाक क्या है? It has not accepted Anumana as a valid source of knowledge. Charvaka was philosophical school of thought जिसको कि 600 बीसीई में इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया था। Next question is which of the following pramanas are accepted by Vaisheshika philosophy? So Vaisheshika philosophy के अंदर कौन-कौन से प्रमाण आते हैं, किसको इंक्लूड किया गया है या नहीं किया गया, उसकी भी एक लिस्ट बना दीजिए। डायरेक्ट यहाँ पर आंसर बताती हूँ, A and B, that is Vaisheshika के अंदर प्रत्यक्ष और अनुमाना को एक्सेप्ट किया गया है, बाकी चीजों को नहीं किया गया। वैशेषिका फिलोसफी क्या होती है, वैशेषिका दर्शन क्या होता है, ये इंडियन फिलोसफी के जो मैंने आपको बताया कि 6 स्कूल्स हैं, उन स्कूल्स में से एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कूल का नाम है वैशेषिका फिलोसफी। ठीक है, कन्नड़ कश्यप जो थे वो इस स्कूल के फाउंडर थे एंड वैशेषिका वर्ड जो है वो विशेष यानी कि पर्टिकुलर वर्ड जो आपने सुना है उससे लेकर के बना हुआ है। ओके, इसमें फिजिक्स, मेटाफिजिक्स इस तरह के 6 कैटेगरीज में इसको डिवाइड किया गया था। एंड इसके अंदर अगर हम बात करें द्रव्य, गुना, कर्मा, सामान्य, विशेषा एंड समवया, इन सब चीजों को ऐड किया जाता था। रियलिटी, गॉड, सोल जो भी होती है ना, आत्माएं, भगवान, इन सब चीजों से रिलेटेड भी यहाँ पर डिस्कशन होती थी। Next question is the sequential order of syllogism of Nyaya philosophy. तो न्याय फिलोसफी के अंदर एक सीक्वेंस होता है, उसको आपने यहाँ पर अरेंज करना है। तो सबसे पहले आ जाएगा हमारे पास क्या आ जाएगा, प्रतिज्ञा आ जाएगा। ठीक है, प्रतिज्ञा आ जाता है। देन वी हैव हेतु, देन वी हैव उदाहरणा यानी कि एग्जाम्पल, देन वी हैव उपनया, देन वी हैव निगमना। सो ये एक फॉर्म है जो कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने याद रखना है। न्याय फिलोसफी क्या है? न्याय फिलोसफी भी इंडियन फिलोसफी के 6 स्कूल्स में से एक स्कूल है एंड गौतम जो है वो मेन प्रोपोनेंट है इस फिलोसफी के, ये आपने याद रख लेना है। Okay, Next question is, according to classical Indian school of logic, Nyaya, which of the following conditions must be fulfilled by a true middle term hetu? So इसके डायरेक्टली आंसर पर ही जाते हैं। बेसिक सा क्वेश्चन है, A B C D only, यानी कि जितनी भी टर्म्स है वो इससे रिलेटेड बिल्कुल बिल्कुल सही बताई गई है। Okay, which given below are two statements, statement 1 and 2. Upanishadic tradition से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट्स ट्रू हैं?
Paravidya means knowledge that transcends human experience and Aparavidya means knowledge based on the human experience. दो क्वेश्चंस दिए हैं, दो स्टेटमेंट्स दिए हैं। सबसे पहले बता देती हूँ कि उपनिषद, उपनिषद क्या होता है। उपनिषद एक फिलोसॉफिकल रिलीजियस टेक्स्ट है जो कि हिंदुइज्म के अंदर आता है, हिंदू धर्म के अंदर आता है। सनातन धर्म आप लोगों ने जरूर सुना होगा वर्ड, वो सब चीजें उपनिषद के साथ जुड़ी हुई हैं। ओके, सो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट्स इससे रिलेटेड बिल्कुल ट्रू हैं। अगला क्वेश्चन है, न्याय फिलोसफी को हमने अरेंज करना है। ये क्वेश्चन देखो इस तरह से न्याय फिलोसफी के सीक्वेंशियल ऑर्डर इसको हमने अरेंज करना है। सो करेक्ट आंसर है, पहले है प्रतिज्ञा, देन वी हैव हेतु, देन वी हैव उदाहरणा, निगमना, सॉरी उपनया, देन निगमना। सेम क्वेश्चन अभी हमने किया, थोड़ा सा घुमा करके यहाँ पर पूछा गया है और कुछ भी नहीं है। सो, इस तरह से स्टूडेंट्स अगर देखो आप हमारे इंडियन लॉजिक का 1 आवर वाला सेशन देख लेते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 20 मिनट्स वाला सेशन देख लेते हो एंड ये एमसीक्यू सीरीज देख लेते हो, तो 100% आपका जो है सारे कॉन्सेप्ट इसी में से क्लियर हो जाएंगे। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट का लिंक है, वहां पर आप देखिए मेरे नाम से आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो कि आपकी रिवीजन में मदद करते हैं। What is the correct sequence of steps in the case of inference according to Indian logic? So Indian logic के हिसाब से देखो वही क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया गया है, फिर से अरेंज करना है तो अरेंजमेंट पहले आता है प्रतिजना, जिसको कि प्रतिज्ञा बोला जाता है। हम तब से इसको प्रतिज्ञा बोल रहे थे, कहीं पर प्रतिजना लिखा होता है जैसे कि स्टेटमेंट ऑफ थीसिस। ओके, दूसरा आ जाता है फिर हेतु, यानी कि स्टेटमेंट ऑफ रीजन। ये इनकी इंग्लिश डेफिनेशन है, ये इनके संस्कृत एंड हिंदी वर्ड्स हैं। आपको सब कुछ नोट कर लेना है क्योंकि वही क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट आ जाता है उदाहरणा, giving, giving an example over here, and next आ जाता है उपनया, statement of similarities. Then we have निगमना, affirmation of thesis as proved. तो ये आ गया निगमना, राइट। सो इस तरह से आपने इसको अरेंज कर दिया। जो प्रीवियस क्वेश्चन था वही क्वेश्चन ये है, बस इंग्लिश में कुछ स्टेटमेंट्स ऐड कर दी गई है। अब देखो ये भी सेम ही क्वेश्चन है, यहाँ पर तो आप लोगों को ब्रैकेट में हेतु, प्रतिजना ये सब लिखा था, लेकिन इस क्वेश्चन में नहीं लिखा है। तो आपको ये क्वेश्चंस को, ये स्टेटमेंट्स को देख करके समझना है कि कौन सी स्टेटमेंट क्या है। द हिल हैज फायर, पहाड़ से धुआं निकल रहा है, ये क्या हो सकता है? ये प्रतिजना के अंदर आता है, बिकॉज इट हैज स्मोक. इसको आप इस तरह से लिख सकते हो, प्रतिजना, बिकॉज इट हैज स्मोक. ये क्या आ गया? ये आ गया हेतु की कैटेगरी में। Whenever whatever has smoke has fire, for example oven. ये क्या दे दिया? एग्जाम्पल, यानी कि ये क्या दे दिया? उदाहरण।
ठीक है, this hill has smoke which is invariably associated with fire, यानी कि इस पहाड़ में से धुआं निकल रहा है जो कि आग से जुड़ा हुआ नहीं है। ये क्या आ गया, ये उपन्याय आ गया। Therefore this hill has fire, ये क्या आ गया, इसका निगमना आ गया। इस तरह से हमने देखो हर एक स्टेटमेंट को इस क्वेश्चन के साथ रिलेट करके देख लिया। अब इसमें पूछा है कि इसका अरेंज कर दीजिए सीक्वेंस। सो करेक्ट आंसर आ जाएगा डी एंड ई की कौन सा यहाँ पर अरेंज होगा। Correct. Next is assertion reason based question. If there is contestation between Shruti and Smriti, Shruti prevails over Smriti. Shruti क्या होता है? सुनना। स्मृति होता है याद रखना। Shruti represents philosophical aspect of Veda and Upanishad, while Smriti is an application of philosophical ideas. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। जैसे कि दो चीजें मैंने बता दी, श्रुति मतलब सुनना, जैसे कि हम लोगों ने भगवान के बारे में सुना है, अल्लाह के बारे में सुना है, लेकिन कोई बोलते हैं कि हमने देखा नहीं है, तो ये श्रुति के अंदर आ जाएगा। स्मृति होता है कि क्या चीजें हमने याद रखी। अब वेद उपनिषद में जो भी हमने चीजें लोगों से सुनी है वो हमने याद रख ली, that is called Shruti, that is called Smriti. Okay, so ये आ गया करेक्ट आंसर। नेक्स्ट इज न्याय फिलोसफी की स्टेटमेंट्स दी हैं एंड उसका एग्जाम्पल दिया है, आकांक्षा, योग्यता, सन्निधि एंड तात्पर्य। तात्पर्य किसी का मीनिंग जो होता है। एंड यहाँ पर बहुत ही इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट मैं आंसर पर जाती हूँ। आकांक्षा का मतलब होता है it is a mutual implication और एक्सपेक्टेशन। योग्यता यानी कि किसी पर्सन की capability is the condition of consistency. सन्निधि, सन्निधि का मतलब होता है the close proximity of the words to one another. And तात्पर्य, तात्पर्य का मतलब होता है किसी चीज का meaning, validity of a sentence. जैसे मैंने कुछ बोल दिया, फिर उसके बाद मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझा रही हूँ, तो आप, मैं उसको बोल सकती हूँ कि मेरे कहने का तात्पर्य ये था, कि मेरा कहने का मतलब ये था, वो चीजें यहाँ पर दी गई है। Okay, next question is which of the following schools of classical Indian philosophy reduce shabd praman verbal authority of verbal authority to inference. So यहाँ पर देखो आंसर में दिया गया है विशेष, वैशेषिक, then we have Buddhist and Mimamsa. Vaisheshika क्या होता है? ये सिक्स स्कूल्स में से एक है जिस जो कि बेसिकली वैदिक सिस्टम पर फोकस करता है, एंशिएंट इंडिया के ऊपर इस पर ध्यान दिया जाता था। देन वी हैव बुद्धिस्ट, ये क्या है? Buddhist believe death is a natural part of life cycle and rebirth जरूर होता है। एंड मीमांसा की अगर बात करें, मीमांसा इसमें नहीं होगा, इसमें होगा ये कारवका या फिर इसको लोकायता बोला जाता है। कारवता का मतलब होता है refuted verbal testimony as a valid source of knowledge because it is based on statement of some reliable scripture. किसी एक पर्सन के रिलायबिलिटी के रूप के ऊपर बेस्ड यहाँ पर चीजें रहती हैं। इसमें बोला गया है कि कंपैरिजन जो है इसके अंदर एक्सेप्ट नहीं किया जाता। ओके, सो ये सब चीजें इसके अंदर आती हैं। Next is It is truism to say that no one was there when life first appeared on earth. इसमें बोला जाता है सत्य है कि जब जीवन अर्थ पर देखा गया तो कोई भी यहाँ पर नहीं था। Any assertion about life's origin thus should be treated as a theory and इसको थ्योरी के रूप में ही माना जाता है क्योंकि इसका कोई सबूत नहीं है, किसी ने कोई फाइनलाइज अभी तक नहीं किया है। सो, ये क्या है? ये है एक आर्ग्यूमेंट। आर्ग्यूमेंट क्या होता है? एक स्टेटमेंट होती है या ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स होती है, मल्टीपल स्टेटमेंट्स होती हैं जिसको प्रीमाइसेस बोला जाता है एंड उन प्रीमाइसेस को ट्रू और फॉल्स साबित करने के बाद एक फाइनल कंक्लूजन निकाला जाता है जिसको ट्रू या फॉल्स सिर्फ एक ही चीज पे, एक ही पैरामीटर पर मापा जाता है। Next question is a deductive argument is invalid if. So deductive argument को इनवैलिड क्यों माना जाता है? क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया इसके प्रीमाइसेस ट्रू है लेकिन कंक्लूजन फॉल्स है। रिपीटेड क्वेश्चन है। Given below are some characteristics of reasoning and आपको बताना है कौन से डिडक्टिव रीजनिंग नहीं है। अब देखो डिडक्टिव रीजनिंग मैंने बता दी, डायरेक्ट मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ कौन सा नहीं है। Conclusion must be based on observation and experience. Conclusion कभी भी ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंस पर बेस्ड नहीं होता। कंक्लूजन हमेशा प्रीमाइसेस या फिर उसके आर्ग्यूमेंट की वैलिडिटी, इनवैलिडिटी या उसके ट्रू और फॉल्स होने पर ही बेस्ड होता है। Next is men and women may have different reproductive strategies, but neither can be considered inferior or superior to the other. Any more than a bird's wings can be considered as superior or inferior to a fish fin. What type of argument is it? So, ये क्या है? ये एक एनालॉजिकल आर्ग्यूमेंट है। एनालॉजिकल आर्ग्यूमेंट हमें बोलता है कि यूनिफॉर्म होती हैं चीजें, सिमिलैरिटीज। एनालॉजी का मतलब ही आप लोगों ने सिमिलर, एक जैसा, उससे याद रख लेना है, ठीक है। जहां पर भी बोला जाता है कि दो चीजें यूनिफॉर्म होती हैं, सिमिलर होती हैं, वहां पर हमेशा एनालॉजिकल यूज होगा। Select the code which is not correct in the context of deductive argument with two premises. देखो deductive argument, premises, valid, invalid, ये बेसिक चीजें अगर आपकी क्लियर हैं तो आप आंसर दे सकते हो इसका। दैट इज ऑप्शन नंबर, यहाँ पर आ जाएगा option number two, an argument with two true premises and false conclusion may be valid. ये इसका नॉट करेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। ओके, सो ऑप्शन नंबर थ्री नहीं है करेक्ट, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है। Next question is based on Venn diagram. Statement based question है, बहुत कम चांसेस होते हैं लेकिन आपके नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए। Venn diagram represent arguments graphically. आपको पता है इस तरह से सर्कल्स के हिसाब से वेन डायग्राम्स हमें चीजें बताते हैं कि कौन सी चीज का कितना रेशियो है, क्या कौन सा पर्टिकुलर स्टेटमेंट बोल रहा है। Venn diagrams can enhance our understanding. Venn diagrams may be called valid or invalid. Venn diagram is clear method of notation. So correct answer है A, B and D. Venn diagrams एनहांस नहीं करते हमारी अंडरस्टैंडिंग को। जो चीज है वही वेन डायग्राम्स हमें दिखाते हैं, वो हमारे नॉलेज को, हमारी समझ को और ज्यादा बढ़ाने में मदद नहीं करते बिल्कुल भी। Next question is a definition put forward to resolve a dispute by influencing attitudes or steering emotions is called as persuasive. बहुत बेसिक क्वेश्चन है, डायरेक्ट डेफिनेशन है, डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट बेस्ड क्वेश्चन फिर से आ चुका है। एक्सप्लेन मैं नहीं करूंगी क्योंकि जो एक स्टेटमेंट मैंने बता दी थी फर्स्ट क्वेश्चन में वही इंपॉर्टेंट है। So correct answer is option number B, that is 1 and 3 only. Next question, Indian logic makes a distinction between deductive and inductive reasoning. जिसमें बोला है कि डिडक्टिव इंडक्टिव रीजनिंग के बीच में इंडियन लॉजिक ने एक कटौती ला दी है। Indian logic studies thought as such and not the form of thought alone. So correct answer क्या है? करेक्ट आंसर है option number 4, that is statement 1 बिल्कुल गलत है एंड 2 बिल्कुल ट्रू है। इंडियन लॉजिक स्टडी क्या करती है कि जो भी फॉर्म्स हैं किसी भी चीज के वो हमें बताती है, लेकिन ये कभी भी डिस्टिंक्शन डिडक्टिव और इंडक्टिव रीजनिंग के बीच में नहीं लेकर के आती है। इनके बीच में डिस्टिंक्शन लेकर के आती है जो भी स्टेटमेंट्स गिवन होती है उस पर्टिकुलर।
Paper 1 के साथ साथ पेपर 2 प्रिपरेशन पर भी फोकस कीजिएगा। एग्जाम ओरिएंटेड वे में कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें आपको Full Syllabus नोट्स और MCQs मिलेंगे। इसमें आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देते हैं, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये स्टडी मटेरियल ना सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको मदद करता है, बल्कि इसके बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। सो सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, इसमें से अपना पेपर 2 सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए एंड गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको आज ही ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है 1280 रुपये। एंड मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जब तक एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता, इंटरव्यू क्लियर नहीं हो जाता, तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.